ओम शांति। आज 9 सितंबर 2022 है। सच्ची सेवा क्या है और हम सच्चे सेवाधारी कैसे बन सकते हैं, क्या विधि है, इस बात को हम आज के Slogan के द्वारा जानेंगे। आइए सुनेंगे आज का Slogan. सेवा द्वारा अविनाशी खुशी की अनुभूति करने और कराने वाले ही सच्चे सेवाधारी हैं। सृष्टि का ये नियम है कि जैसे करेंगे वैसे भरेंगे। जो चीज़ जैसे हम सृष्टि को देंगे वैसी ही चीज़ उसी तरह से हमारे पास वापस ज़रूर आएगा। ये सीधा-सीधा हिसाब इस सृष्टि का नियम के रूप में बना हुआ है। सेवा भी देने की एक विधि है। जिस हिसाब से हम दूसरों को सेवा के द्वारा खुशी, वरदान, ब्लेसिंग, दुआएं, कंफर्ट, संतुष्टता देते हैं, तो उसी आधार से हमें भी सेवा के फल स्वरूप रिटर्न में वैसे ही प्राप्त होते हैं। इसलिए जब हम सेवा द्वारा खुशी देते हैं तो सेवा के फल स्वरूप हमें खुशी मिलती है और इसलिए कहा जाता है सेवा द्वारा मेवा की प्राप्ति। परंतु क्या देखने में आता है, कभी-कभी हम जो सेवा करते हैं उसमें कई बार खुशी की प्राप्ति तो होती है, परंतु किन्हीं-किन्हीं सेवाओं में खुशी की प्राप्ति कम होती है और किन्हीं-किन्हीं सेवाओं में खुशी तो क्या, खुशी के जगह पर तनाव, टकराव ज़्यादा होता है। तो सेवा के इस रिजल्ट में अंतर क्यों, इसका क्या कारण है? कारण सेवा की विधि से है। जिस प्रकार की सेवा हम करते हैं वो सेवा विधि पूर्वक हो तो विधि से सिद्धि की प्राप्ति होती है, अर्थात फल भी उसी अनुसार मिलता है। सच्ची सेवा की यही विधि है कि जो हम सेवा करें पहले स्वयं की सेवा हो, अर्थात पहले स्वयं को हम खुशी दें, पहले स्वयं को, अपने मन को संतुष्टि दे। जब मैं अपने मन से संतुष्ट नहीं हूँ, अंदर से खुश नहीं हूँ और तन से अपने समय लगा करके दूसरों को खुश देने की या दूसरों को संतुष्ट करने की सेवा में तत्पर रहते हैं, तो इसको सच्ची सेवा की सही विधि नहीं कहेंगे।
सेवा हम अवश्य करते हैं, परंतु इसे सच्ची सेवा नहीं कहेंगे। सच्ची सेवा में पहले मुझे अंदर से अविनाशी खुशी का अनुभव हो, उस अनुभव के आधार से तन मन धन से मैं दूसरों की सेवा करूं, उसी सेवा से दूसरों को अविनाशी खुशी का अनुभव दूसरों को कराऊं, इसको कहा जाता है सच्ची सेवा। तो आइए हम सब मिल कर के आज अपने अंदर चेक करें कि क्या मैं अंदर से खुशी हूँ, अंदर खुश होकर के दूसरों को खुशी करने वाली सेवा कर रही हूँ, तो हम अपने आप को सच्चे सेवाधारी कहलाएंगे। ओम शांति।